alicia को एक ज़ॉम्बी की आवाज़ सुनाई देती है। वो पाड्रे कहता हुआ एक डायरेक्शन की ओर जा रहा था। alicia ज़ॉम्बी का पीछा करती है। वो उसे रुकने के लिए भी कहती है। ये सब कुछ alicia अपने सपने में देख रही थी। वो इस सपने को देखकर अचानक उठ जाती है। alicia अपने आप को अकेला पाती है और वो वहाँ और लोगों को ढूँढने लग जाती है। alicia अपने आप को बहुत वीक महसूस कर रही थी। इन्फेक्शन के कारण उसे हेल्यूसिनेशन हो रहे थे। उसे बहुत तेज music सुनाई देता है। alicia को एक और जाते हुए पैरों के निशान दिखाई देते हैं। वो उन निशानों को फॉलो करती हुई हॉल तक पहुँच जाती है। वहाँ पर एक आदमी poul पियानो बजा रहा था। alicia एक ज़ॉम्बी को poul के करीब जाते हुए देखती है। वो उसे वार्न करने की कोशिश करती है। लाउड music बजने के कारण poul alicia को कोई भी रिस्पॉन्स नहीं देता। alicia वहीं बज रहे स्टीरियो सिस्टम को निकालकर फेंक देती है। poul तुरंत ही उस ज़ॉम्बी को मार देता है। poul अपने music सिस्टम को डिस्ट्रॉय होता हुआ देखकर alicia के ऊपर बहुत जोरों से चिल्लाने लग जाता है। alicia उस वक्त बहुत कमज़ोर थी, वो उस वक्त बेहोश हो जाती है। कुछ समय के बाद alicia होश में आती है। उसे poul पियानो के पास बैठा हुआ दिखाई देता है। alicia चिल्लाकर उसे उस जगह के बारे में पूछती है। अपनी बात का रिस्पॉन्स नहीं आती देख alicia poul के पास चली जाती है। poul alicia को देखकर चौंक जाता है। वो alicia को बताता है कि वो सुन नहीं सकता है, लेकिन poul लोगों की बातों को उनकी लिप रीडिंग से समझ सकता था। poul alicia को बताता है कि वो दो दिन पहले सप्लाई रन पर बाहर गया था, तब उसे alicia नॉर्थ के एक बार्न में बेहोश मिली थी। वो alicia को वहाँ से लेकर आ गया था। poul alicia को ये भी बताता है कि उसकी बॉडी का टेम्परेचर बहुत ज्यादा है। उसने उस टेम्परेचर को डाउन करने के लिए alicia को मेडिसिन भी दी थी, लेकिन alicia पर उस मेडिसिन का कोई भी असर नहीं हुआ था। alicia poul को बताती है कि वो अपने ग्रुप के साथ थी और रेडिएशन से बचने के लिए भाग रही थी। एक लड़की ने उसकी मदद की थी और उसके अलावा उसे कुछ भी याद नहीं था। alicia वहाँ से जाने लगती है, तब poul उसे पहले अपने स्टीरियो को ठीक करने के लिए कहता है। alicia उसे वार्न करती है कि वो इतना लाउड music प्ले कर रहा था जिसके कारण ज़ॉम्बीज उसके घर के अंदर आ सकते थे। poul alicia को क्लियर करता है कि उसका घर साउंड प्रूफ है। वो alicia को फीवर डाउन करने के लिए पिल्स भी दे देता है। alicia को बाहर से कुछ आहट आती हुई सुनाई देती है। वो विंडो से arno को अपने साथियों के साथ बाहर आए हुए देखती है। alicia poul से उस घर में अपने आप को छुपाने के लिए कहती है। poul डोर को खोलकर arno का सामना करता है। वो गाड़ी में भरे हुए ज़ॉम्बीज को देखता है। arno poul से बात करने के लिए अपने मास्क को उतार देता है। arno poul से alicia के बारे में पूछता है और poul उसे उसके बारे में कोई भी जानकारी होने से मना कर देता है। arno जबरदस्ती poul के घर के अंदर घुस जाता है। arno को पियानो के ऊपर रखी हुई पिल्स दिखाई दे जाती है। arno उन पिल्स को देखकर poul से पूछता है कि उन पिल्स को कौन ले रहा था। arno पियानो प्ले करने लग जाता है। पियानो की कुछ कीज arno के प्ले करने से स्टक हो जाती है। हम लोगों को दिखाया जाता है कि alicia उसी पियानो के अंदर छिपकर बैठी हुई थी। arno के पूछने पर poul उसे बताता है कि उसका पियानो आउट ऑफ ट्यून हो गया होगा। arno वहां से बाहर निकलते वक्त poul को एक वॉकी देता है और उसे alicia के आने पर इन्फॉर्म करने के लिए कहकर वहां से चला जाता है। poul alicia को बाहर निकालता है और उसे खाने के लिए कुछ देता है। poul alicia को बताता है कि एक बॉम्ब ब्लास्ट में उसकी वाइफ की डेथ हो गई थी और उसी ब्लास्ट में उसकी सुनने की कैपेसिटी काफी कम हो चुकी थी। poul के पास alicia को बैकपाइप्स का एक सेट दिखाई देता है। poul alicia को बताता है कि वो बैकपाइप का सेट उसकी वाइफ का था और उसकी डेथ के बाद उसने उसे छुआ भी नहीं था। alicia को अपने साथियों की चिंता थी। वो उस जगह को जल्दी से जल्दी छोड़कर जाना चाहती थी। poul alicia को क्लियर करता है कि अगर उसने उसके स्टीरियो को फिक्स करने में उसकी मदद की तो वो उसके आदमियों तक उसको पहुंचाने में उसकी मदद करेगा। poul का स्टीरियो सिस्टम पूरी तरह से टूट चुका था। poul alicia को लेकर स्टीरियो की खोज में एक music कॉलेज में पहुंच जाता है। poul को वहां पर स्टीरियो मिल जाता है। alicia poul को बताती है कि वो न्यूक्लियर ब्लास्ट के टाइम एक बंकर में थी। वहां उसे एक लोकेशन पाड्रे के बारे में पता चला था और तभी से वो उस लोकेशन की खोज कर रही थी। alicia poul को बताती है कि टेडी की कम्युनिटी के लोग दो पार्ट्स में डिवाइड हो गए थे। कुछ लोग alicia को फॉलो करने लगे थे और बाकी बचे हुए स्टॉकर्स थे जिनका लीडर arno था। alicia poul को बताती है कि पाड्रे को ढूंढते हुए रास्ते में उसके बहुत सारे साथी मारे गए थे। arno उनकी मौत का जिम्मेदार alicia को मानता था। arno को alicia के ऊपर ज़ॉम्बी के बाइट करने के बाद भी जिंदा होने को लेकर शक था। alicia चाहती थी कि वो अपने सभी लोगों को इकट्ठा करे और स्ट्रेंज से लड़ाई करके टावर को उन लोगों के लिए हासिल कर ले। poul और alicia आपस में बात ही कर रहे थे, तभी बाहर arno पहुंच जाता है। alicia उसके सामने जाती है। arno उसे ज़ॉम्बी में कन्वर्ट हुए अपने साथियों को दिखाता है। arno alicia को अपने साथियों की मौत की सजा देने के लिए उसे ज़ॉम्बीज के सामने डाल देना चाहता था। arno alicia की बोन्स वाली आर्म को निकाल देता है और ज़ॉम्बीज के दरवाजे को खोलने लग जाता है। तभी poul वहां पर आ जाता है। वो arno के हाथ के ऊपर गोली चला देता है। ज़ॉम्बीज का दरवाजा तब तक खुल चुका था, वो बाहर निकलना शुरू हो जाते हैं। alicia ज़ॉम्बीज से बचने के लिए वहीं मौजूद एक गाड़ी के अंदर चली जाती है। poul लगातार ज़ॉम्बीज को शूट कर रहा था। उसके हाथ से स्टीरियो गिरकर टूट जाता है। alicia poul को गाड़ी में बुलाकर दरवाजा बंद कर देती है। कुछ समय के बाद alicia poul को अपना साथ छोड़ देने के लिए कहती है। वो poul को समझाती है कि उसे फॉलो करने वाले लोग मारे जाते हैं। poul alicia का साथ देने का इरादा बना लेता है और वो arno से वॉकी पर कांटेक्ट करके उसे अपने घर आने के लिए कहता है। alicia poul को अपने ड्रीम के बारे में बताती है, जो कि वो इन्फेक्टेड होने के बाद लगातार देखा करती थी। poul alicia को समझाता है कि वो आवाज उसके अंदर की आवाज है जो कि उसे डायरेक्शन दिखा रही थी। poul alicia को कहता है कि उसे अपने अंदर की आवाज को इग्नोर नहीं करना चाहिए। poul उसी गाड़ी में मौजूद स्टीरियो को निकाल लेता है।
वो दोनों अपने घर को आकर पूरी तरह से arno के वेलकम के लिए तैयार कर लेते हैं। वो लोग उस घर में बहुत ही लाउड music चालू कर देते हैं। poul alicia को अपने कान को बंद करने के लिए रुई दे देता है। arno अपने पूरे ग्रुप के साथ वहां पर पहुंच जाता है। music की आवाज के कारण बहुत सारे जॉम्बीज भी poul के घर की ओर पहुंच जाते हैं। arno जॉम्बीज को देखकर एक किनारे पर हो जाता है। जॉम्बीज poul के घर के अंदर घुसना शुरू कर देते हैं। कुछ जॉम्बीज arno के साथियों को भी बाइट कर लेते हैं। poul और alicia दोनों ही घर के अंदर आने वाले जॉम्बीज का सामना करके उन्हें मारते जा रहे थे। arno भी किसी तरह से घर के अंदर पहुंच जाता है। वो poul के ऊपर गोली चला देता है। arno इस बीच एक जगह पर छुप जाता है। poul alicia को उस जगह को छोड़कर जाने के लिए कहता है। alicia poul को उस हालत में छोड़कर जाने के लिए तैयार नहीं होती, लेकिन poul उसे बताता है कि अब उसके पास समय ज्यादा नहीं है और वो alicia को इंसिस्ट करता है कि बहुत सारे लोगों की जिंदगी alicia के हाथ में है, जो कि वो वहां से बाहर निकलकर बचा सकती थी। poul अपनी वाइफ के बैक पाइप्स को ले लेता है और उसके ऊपर अपनी वाइफ के ही music और टू जॉय को प्ले करने लग जाता है। alicia बैक पाइप की आवाज में ही धीरे से घर से बाहर निकल जाती है। arno को alicia के बाहर जाने की आवाज सुनाई नहीं देती। वो poul के सामने आकर उसे शूट करके मार देता है। alicia poul के घर से भागकर बाहर निकल जाती है। alicia को तभी वही अनजान लड़की दिखाई देती है जिसने उसे पहले बचाया था। वो अनजान लड़की alicia को बताती है कि alicia उन लोगों की मदद कर सकती है। alicia उसी वक्त बेहोश हो जाती है। alicia को एक बार फिर से सपना दिखाई देता है। alicia एक जॉम्बी को फॉलो करते हुए उसके पास पहुंच जाती है। alicia देखती है कि वो जॉम्बी वो खुद थी। alicia को अपने सपने में अपने लोग भी दिखाई देते हैं। वो अपने लोगों को अपने आप को फॉलो करने के लिए कहती है। alicia की बेहोशी टूटती है। वो इस वक्त मॉर्गन की सबमरीन में थी। मॉर्गन और alicia दोनों ही पाड्रे के बारे में बात करते हैं। alicia मॉर्गन को क्लियर करती है कि पाड्रे कोई भी जगह नहीं है और पाड्रे उसे खुद ही बनाना होगा। alicia मॉर्गन को बताती है कि वो अब अपने लोगों को एक सेफ प्लेस तक पहुंचाना चाहती है। alicia मॉर्गन को कहती है कि उन लोगों को मिलकर एक आर्मी को बनाना होगा जिससे वो लोग इस ट्रेन का सामना करके उससे टावर को हासिल कर लें। एपिसोड के एंड में arno और उसके साथियों को दिखाया जाता है जो कि एक पिट तक पहुंच चुके थे। वो पिट पूरी तरह से रेडियो एक्टिव जॉम्बीज से भरी हुई थी। arno उन जॉम्बीज को देखता है और वो अपने साथियों को क्लियर करता है कि अब उन लोगों को टावर लेने की कोशिश करनी होगी।